हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Education Sangrah पे। देखिए, जितने भी बच्चे 2023 में बिहार बोर्ड से इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, यानी इंटर का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, उनके लिए आज का ये वीडियो जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको Hindi 100 marks के जो आपका बुक है दिग्गज भाग दो के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। ठीक है, तो आप लोग इस वीडियो को अच्छे से देखिए और अगर आपको पहले से आंसर पता है तो कॉमेंट बॉक्स में भी आंसर आप लोग कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज का पहला क्वेश्चन है, सत्संग में किनकी अभिरुचि थी? सत्संग में किनकी अभिरुचि थी? ऑप्शन ए है तुलसीदास, ऑप्शन बी है सूरदास, ऑप्शन सी है कबीरदास, ऑप्शन डी है जयशंकर प्रसाद। तो पहला नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को पॉज करके भी अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर आपको हम बता दें, इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी हो जाएगा, सूरदास हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, कठोर शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? कठोर शब्द का विलोम शब्द क्या होगा आपको कमेंट में बताना है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं और आप लोग जो है यहाँ से वीडियो देख के अपना एग्जाम अच्छे से दे सकते हैं। इसलिए आप यह चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। ठीक है, तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कोमल हो जाएगा। कठोर शब्द का विलोम शब्द यानी कठोर का उल्टा शब्द क्या होगा? तो कोमल हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शेष शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? शेष शब्द का यानी उल्टा शब्द आपको बताना है कि शेष का विलोम शब्द यानी उल्टा शब्द क्या होगा। देखिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार है, काशी में कितने वर्ष रहकर तुलसीदास यानी विद्या अध्ययन किए थे? चलिए आपको कमेंट में बताना है कि काशी में कितने वर्ष रहकर तुलसीदास ने अध्ययन प्राप्त किए थे, कितना वर्ष तक रहे थे तुलसीदास काशी में। देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पंद्रह वर्षों तक रहे थे, ऑप्शन बी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, शिव का उपासक कहलाता है, यानी शिव का उपासक क्या कहलाता है दोस्तों? तो आपको हम बता दें शिव के उपासक को कहते हैं हमको शैव, ऑप्शन इसका बी करेक्ट है, शैव। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः है, जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य कौन सा है? जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य कौन सा है? ए ऑप्शन करेक्ट होगा या फिर बी या फिर ऑप्शन सी या ऑप्शन डी। तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका छठा का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, कामायनी हो जाएगा। जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य का नाम क्या है? तो कामायनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूषित शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? दूषित का उल्टा शब्द आपको बताना है। तो देखिए दूषित का जो उल्टा शब्द हो जाएगा वह स्वच्छ हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, चलिए इसका आंसर फटाफट आप लोग कमेंट में बताइए। तो चीर विषाद विलीन मन की कौन सा मतलब पार्ट से लिया गया है, यह लाइन जो है कौन सा पार्ट से लिया गया है, आपको कमेंट में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तुमुल कोलाहल कलह में, ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, घर शब्द का पर्यायवाची क्या होगा। तो घर शब्द का आपको पर्यायवाची शब्द बताना है कमेंट में, फटाफट बताइए। तो देखिए घर शब्द का आपका पर्यायवाची शब्द हो जाएगा निकेतन हो जाएगा, ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, विराम शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। विराम शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या हो जाएगा? तो देखिए आपको आंसर हो जाएगा यहाँ पे ठहराव हो जाएगा। विराम शब्द यानी रुक जाना, यानी ठहराव, यानी विराम अवस्था में जैसे कोई वस्तु रहता है उसी को हम लोग ठहरा ठहराव शब्द कहते हैं, यानी शाब्दिक अर्थ जो हो जाएगा विराम का वह ठहराव हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, उसने कहा था कहानी के कहानीकार कौन है, यानी उसने कहा था कहानी के कहानीकार कौन है, फटाफट आंसर बताइए। तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number C Chandradhar Sharma Guleri. चलिए आगे देखते हैं, पढ़ने वाला शब्द में कौन सा प्रत्यय है, पढ़ने वाला शब्द में कौन सा प्रत्यय है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वाला हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौरव शब्द में कौन सा प्रत्यय है, कौरव शब्द में कौन सा प्रत्यय है। तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो, सी हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी अ हो जाएगा, कौरव, ऑप्शन इसका सी करेक्ट है, तेरह का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दल विहीन लोकतंत्र किसके मूल उद्देश्य में है? दल विहीन लोकतंत्र किसके मूल उद्देश्यों में है? आपका ऑप्शन ए होगा, बी होगा, या फिर सी होगा, या ऑप्शन डी होगा। तो देखिए चौदह का ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, मार्क्सवाद तथा लेनिनवाद में है, लेनिनवाद में है, ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। देखिए आपको कमेंट करके बताना, एक और क्वेश्चन आता है, लेनिन की मृत्यु कब हुई थी, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए आगे देखते हैं, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, पवन शब्द का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा। तो देखिए पवन शब्द का संधि विच्छेद काफ़ी बार आपके एग्जाम में पूछा गया है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पो धन अन, ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, उद्योग शब्द का संधि विच्छेद, यह भी काफ़ी बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिए उद्योग शब्द का संधि विच्छेद जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सत्रह नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन से कहानी में गैंग्रीन का उल्लेख है? यानी गैंग्रीन का उल्लेख कौन से पाठ में है आपके बुक के अनुसार? तो देखिए गैंग्रीन का उल्लेख जो है यानी वर्णन जो है किस पाठ में है? तो आपके रोज पाठ में है, ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह है, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है कौन सा कारक है? वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है कौन सा कारक है? तो देखिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन यहाँ पे डी हो जाएगा, करण कारक हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट है। चलिए आनंदमय में कौन सा समास है? आनंदमय में कौन सा समास है दोस्तों? तो याद रखिएगा ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा, तत्पुरुष समास। आपको कमेंट करके बताना है कि समास के कितने प्रकार होते हैं। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी की झोपड़ी को डैश डैश ने जला दिया था, यानी किसने जला दिया था? तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C option correct हो जाएगा। ठीक है, देखिए आपसे जो भी क्वेश्चन पूछें इसका आंसर कमेंट में कीजिएगा, और जितने भी वीडियो आ रहे हैं चैनल पे आप लोग कृपया करके अच्छे से देखिए, और वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए, और चैनल पर पहली बार होंगे तो चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कर लेंगे।